हाई, वेल्कुन नुमाइच चुनल, चलिए question number 15 साफ करते हैं question number 15 आपका है subtract this much from this much तो आपको जब subtract करना होगा तो आपको क्या करना पड़ेगा? देखना होगा कि किस में से किस को करना है तो यहां बोला है कि subtract करिए इस polynomial को इस में से ठीक है? तो क्या करना होगा? हमें इसको पहले लिखना होगा, उसके बाद से इसको उसके नीचे लिखना होगा है कि नहीं? और फिर minus करना होगा ओके, तो इसको पहले लिख लेते हैं solve कर लेते हैं तो यहां पर हमारा है 3x cube minus x square plus 2x minus 4 उसके बाद क्या करेंगे? इसको उसके नीचे लिखेंगे क्योंकि इसको minus करना है इसमें से separate करना है तो हम लिख देते हैं यहां पर x cube plus 3x square minus 5x plus 4 करने करना है इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा? कि sign change करना पड़ेगा नीचे वाले expression का तो यहां पर x cube क्या है यहां पर plus है तो यहां पर minus फिर यहां पर minus यहां पर minus है तो यहां पर plus है तो यहां पर अब यहां पर solve करेंगे यह एजिम करते हुए नीचे वाला sign मतलब x cube का जो sign है वो minus है और 3 x square का जो sign है वो minus है इस तरह से हम क्या करेंगे? add करेंगे actually तो हम यहां पर solve करते है देखिए 3 x cube और minus x cube तो actually हम क्या करते है कि coefficients को solve करते है 3 minus 1 means 2 x cube ठीक है अब यहां देजिएगा यहां पर minus x cube है और यहां भी minus 3 x square है sorry square है तो यहां पर 4 x square तो यहां पर हो जगा minus में क्योंकि दुनों minus में है इसलिए minus 4 x square ठीक है और यहां पर भी plus plus दुनों आ गया है नीचे वाला sign लेते हैं हम लोग plus plus है तो 5 और 2 को add करतेंगे और यह मिलेगा आपको plus में 7 x अब यहां पर दुनों minus हो गया है minus minus 4 4 8 minus 8 तो यह आपका हुआ का subtraction question 15 का ओके चली चलते हैं question आपके तो question आपके दिखेंगे था हम से यहां पर भी का करना है subtract करना है इस algebraic expression को इसमें से ओके तो ठीक वैसी करेंगे solve जैसा हम 15 में कर रहे थे और इसको हम करेंगे यहां पर पहर लिखेंगे यह वाला उसके पास यह इसके नीचे यह रहेगा उसके पास असौल करेंगे तो हम यहां पर लिखेंगे 4y to the power 4 minus 2y cube minus 6y square minus y plus 5 ठीक है साइन का बहुत ही ध्यान रखेंगे और उसके बास यहां लिखेंगे आपके 5y to the power 4 minus 3y cube plus 2y square plus y minus 1 ठीक है और यहां पर साइन चेंज करेंगे पहले क्योंकि साइन चेंज करना ही पड़ेगा मैनस करना है तो यहां पर हो जागा पलस मैनस हो जाएगा मैनस हो जाएगा यहां पर मैनस यह पर प्लस ठीक है अब आड़ करेंगे केवल नेचे वाला साइन को ने करके तो 4 यहां देखिए, minus है, यह धुलों को Aright करतेंगे, 6 & 2 कितना हो जाएगा? 8, minus 8, y square, ठीक है। यहां देखिए, minus है, यहां minus है, तो हम गया देखिए, 1, 1, 2 होाएगा, तो, minus 2, y, अब यहां देखिए, plus हो गया, यह plus हो गया तो, five or one, six this is your answer okay चले question 17 solve करते हैं और यहां पर है आपका ये इतना सब्डेट करना है इतने में से तो पहले क्या करेंगे इसको नीचे लिखेंगे उसके solution तो हमारा ये term है 3p square minus 4q square minus 5r square minus 6 ठीक है और इसको इसके नीचे लिखेंगे और देखेंगे कि like terms को like terms के नीचे लिखना है ये ध्यान रहे है आपको तो 4p square plus 5q square minus 6r square plus 7 correct अब यहां पर sign change करेंगे क्योंकि हमें separate करना है यदि हमें add करना होता तो sign change नहीं करते ठीक है प्लस है तो मैनस हो जाएगा यहां पर प्लस है तो मैनस हो जाएगा यहां पर प्लस है तो मैनस हो जाएगा और प्लस है तो मैनस हो जाएगा प्लस वन प्लस आइड कर देंगे और यहां पर यहां पर आपको जाननी बहुत जरूरी है आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा यह जितनी आप जादे बार करेंगे उतने ही आप अच्छे से पाएंगे तो बहुत जरूरी है कि आप प्रैक्टिस करते रहें क्योंकि प्रैक्टिस से क्या होता है प्रैक्टिस मैक्स अमैन पर्फेक्ट क्या यह सही है मेरी खाल से यहां पर जोना से यह पर्फेक्ट प्रैक्टिस perfect practice max amount of fact practice लोग करते हैं लिगे perfect practice नहीं करते है perfect practice करने का मतलब कि आपका ध्यान आपका जो concentration है वह यहीं पर होना चीज अप्साल्प करते समय और तब आप देखेंगे कि आप perfect हो सकते हैं okay thank you so much for watching